मैं हैं इसलाम उदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहाटाइम्स मुम्रा के गाउंदेवी में आज एक भयानक हाथसा होते होते बच गया एक ट्रक चालक इसकूटी चालक को बचाने के लिए मुम्रा बाइपास से गाउंदेवी में मजार के पास लगे ट्रांसफार्मर से बच गया अगर ट्रक की टककर इस ट्रांसफार्मर से हो जाती तो एक भयानक हाथसा हो जाता मगर गनीमत रही कि ट्रक चालक ने सही समय पर ब्रेक लगा कर ट्रक को रोग दिया दरसल मुम्रा बाइपास से लगकर गाउंदेवी इलाके के पास ये हाथसा हुआ है ट्रक चालक तुका राम शुखदेव जो महराश्ट के बीट चिले के बावी का रहने वाला है चालक ने बताया कि जो मुम्रा बाइपास पर कट बना है वहां से वो अचानक ट्रक के सामन अगया और उसको बचाने के लिए ब्रेक लगाया मगर गंड़ोन होता नहीं दिखा तो ट्रक को रोड की दुसरी तरफ मोड दिया जिस तरह से इस ट्रक चालक ने ट्रक मोड़ा वहां मजार के बाजू में ही ट्रासफारमर लगा हुआ है अगर उस ट्रांस्फार्मर से टरक की जरासा ही फास्टला बचा था अगर टकर हो जाती तो एक बहुत भयानक हाथसा हो जाता मगर चालक ने कंट्रोल कर लिया और इस हाथसे में किसी को भी चोट नहीं लगी मगर जो इसकूटी चालक है वो ठाकूर पाडा का रहने वाला बताया जा रहा है और इसका नाम आतिफ असलम शेख बताया जा रहा है इसकी स्कूटी छतिग्रस्त हो गई है मगर आतिक की जान ट्रक चालक की सूजबूज से बच गई है अस्थानिये लोगों ने भी बताया कि स्कूटी लेकर अचानक ट्रक के सामने आ गया और किसी तरह से ट्रक चालक तुकाराम ने स्कूटी चालक आतिक को बचा लिया मगार स्कूटी छतिग्रस्ट हो गई है मौके पर ट्राफिक बिभाग और मुम्रा पुलिस भी पहुँच गई ट्रांसफार्मेर के पास ट्रक को हटाया गया और ट्रक चालक स्कूटी चालक को पुलिस अपने साथ पूश्टाच के लिए ले गई है ताजा तर्म खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बिल आइकॉन दबाना ना भूले अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें